Hello guys, welcome to N K channel. तो आज मैं फ़र्स्ट वॉक अराउंड देने वाला हूँ Tata Altroz का। ठीक है गाइस, तो हम शुरू करते हैं फ्रंट लुक से। तो अगर आप फ्रंट का बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये टाटा का नया डिज़ाइन लैंग्वेज है, जिसको इम्पैक्ट 2.0 हम बोलते हैं। तो उसके बाद अगर हम देखें हेडलैम्प्स को, तो हेडलैम्प्स में आप देख सकते हैं कि प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलता है आपको टॉप मॉडल में, और आप अगर लोअर मॉडल्स लेते हैं तो आपको उसमें हेलोजन हेडलैम्प्स ही मिलेंगे। और अगर आप फॉग लैम्प्स को देखें तो वो डीआरएल और फॉग लैम्प एक साथ दिया गया है। ठीक है गाइस, बीच में आपको टाटा का लोगो मिलता है और ब्लैक कलर का ग्रिल मिलता है आपको गाइस। अगर आप Tata Altroz को देखें तो जो टियागो और टिगोर है उससे ये मिलता जुलता लुक है, जो फेसलिफ्ट जुलता लुक है। ठीक है गाइस, तो फ्रंट में तो ये हुआ। अगर हम अभी साइड का बात करें तो आपको जो डोर हैंडल्स मिलते हैं वो आपको बॉडी कलर ही मिलते हैं, और जो आपका रेयर डोर हैंडल है वो आपको डोर के ऊपर माउंट मिलता है। जैसे आप स्विफ्ट में देखते हैं कि ऊपर में आपको हैंडल मिलता है, वैसे ही मिलता है। और अगर आप इंडिकेटर्स की बात करें तो आपको फेंडर पे मिलता है, ओ आर बीम पे नहीं मिलता है दोस्तों, आपको फेंडर पे मिलता है। और अगर आप लेते हैं कोई भी मॉडल, बेस या टॉप, आपको हर मॉडल में जो आपका ओ आर वी एम है, मतलब जो साइड का ग्लास है, वो आपको ब्लैक कलर में ही मिलेगा। और आप एलॉय व्हील्स का डिज़ाइन देखें तो ये फाइव स्पोक एलॉय व्हील्स है जो दिखने में बहुत अच्छा लगता है। ठीक है गाइस, तो अगर हम अभी रेयर में जाए तो आप देख सकते हैं कि रेयर में आपको एलईडी लाइट्स मिलता है, और जो आप रेयर का टॉप पार्ट देखते हैं वो फुल ब्लैक कलर का है और नीचे का पार्ट जो वो है गोल्डन कलर का है। ये एक मस्कुलर और बोल्ड लुक देता है दोस्तों। और अगर आप देखें तो लाइट्स को मैं फिर से बोलना चाहूँगा कि ये जो लाइट्स है वो बहुत ही अच्छे लगते हैं रात को। मैंने इसको पर्सनली देखा है रात को, बहुत ही अच्छे लगते हैं। और अगर ऊपर में देखें तो आपको वाइपर, वाशर और डिफॉगर सब मिल जाता है। और वाइपर के एकदम नीचे देखें तो आपको मिलता है टाटा का लोगो, और उसके नीचे आपको अल्ट्रास लिखा हुआ मिल जाता है, जो आजकल टाटा की हर गाड़ी में आने लगा है। अगर अभी हम बूट का बात करें तो आपको इसमें बहुत ही बड़ा 300 प्लस मतलब 350 लीटर्स का बूट मिल जाता है, आप देख सकते हैं। ठीक है, अभी हम इंटीरियर का बात करें तो एकदम आप अगर पहले डैशबोर्ड देखें तो डैशबोर्ड आप देख सकते हैं टाटा का न्यू लुक वाला डैशबोर्ड। ये एकदम प्रीमियम लुक देता है आपको। बीच में आपको एक फ्लोटिंग टच स्क्रीन मिल जाता है सेवन इंच का। इसमें जो यूवीओ कनेक्ट है टाटा की तरफ से वो आपको इस कार में नहीं मिलता है, वो आपको नेक्सन में ही मिलता है। ठीक है, फिर अगर आप उसके नीचे देखें तो आपको वो एसी वेंट्स मिल जाते हैं, और एसी वेंट्स मतलब मिडिल वाले एसी वेंट्स के अगर सराउंड में देखें तो आपको क्रोम सराउंड मिलता है। और अगर आप उस एसी वेंट के साइड में देखें तो आपको एक ब्लू कलर का लाइट मिल दिख रहा होगा तो इसको टाटा एम्बियंट लाइट बोलते हैं। तो ये फीचर भी आपको अल्ट्रॉस में मिल जाता है। अगर आप गियर की बात करें तो आपको फाइव गियर का ट्रांसमिशन मिलता है, पेट्रोल में भी, डीजल में भी। और इसी बात पे मैं आपको इंजन के बारे में बता दूँ तो इसमें दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं आपको, एक पेट्रोल मिलता है और एक डीजल। डीजल में जो है वो नेक्सॉन का पावरफुल इंजन मतलब नेक्सॉन वाला ही 1.5 लीटर इंजन मिलता है, बस थोड़ा सा डीट्यून कर दिया गया है उसको। और अगर आप पेट्रोल में बोले तो आपको टिगोर वाला इंजन मिलता है, जो 1.23 सिलेंडर इंजन है, बैलेंसर शाफ्ट के साथ, चलाने में अच्छा ही होता है। और अगर आप इंफोटेनमेंट का बात करें तो ये सेवन इंच इंफोटेनमेंट है, जिसमें आपको एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो ये सब मिल जाता है और नेविगेशन भी मिलता है। और अगर आप स्टीयरिंग व्हील का बात करें तो आप देख सकते हैं ये एक sporty flat bottom steering wheel है। मैं स्टीयरिंग व्हील बोलने वाला था, स्टीयरिंग व्हील है, ठीक है गाइस। इसके बाद अगर आप देखें तो इसमें आपको क्रूज कंट्रोल भी मिल जाता है टॉप एंड मॉडल्स में, और जो दूसरी साइड पे है वो वॉल्यूम के कंट्रोल्स है। और अगर उसके बाद देखें तो आपको इसमें स्टार्ट स्टॉप मिल जाता है, मतलब बिना की के ही आप कार स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप हम स्पीडोमीटर को देखें तो आपको स्पीडोमीटर में भी एक सेवन इंच का डिस्प्ले मिलेगा, जिसमें आपको आरपीएम शो होगा। इंफॉर्मेशन सिस्टम भी वही है। और अगर आप राइट साइड में देखें तो आपको राइट साइड में स्पीड का मिलेगा जो एनालॉग है। और ये जो डिज़ाइन है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है इस कार के साथ, ठीक है गाइस। अगर अभी हम फ्रंट सीट्स का बात करें तो सीट्स आप देख सकते हैं कि फ्रंट सीट बहुत कंफर्टेबल है। आप तो जानते हैं टाटा का सीट्स कितना अच्छे होते हैं, तो इसके फ्रंट सीट्स बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। और टॉप मॉडल में आपको हाइट एडजस्टेबल सीट्स मिलते हैं, चारों पावर विंडोज़ भी मिलते हैं टॉप मॉडल में। एक्चुअली एक्स ई जो है उसमें नहीं मिलते हैं चारों पावर विंडोज़, उसके बाद के सारे वेरिएंट्स में आपको चारों पावर विंडोज़ मिल जाते हैं। और अगर आप रियर में बात करें तो आपको रियर में एडजस्टेबल हेडरेस्ट, रियर में ही नहीं, आपको सारे जो सीट्स है सब में एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाता है। और अगर रियर सीट की बात करें, रियर सीट में तो आपको मैंने बता ही दिया कि आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है रियर में, एडजस्टेबल हेडरेस्ट, पार्सल ट्रे मिल जाता है, ठीक है गाइस। और अगर मैं इसको एकदम लास्ट में बोलूँ <clears throat> तो नेक्सॉन का जो पुराना प्लेटफॉर्म है उससे एक लेवल ऊपर का प्लेटफॉर्म पे बनाया हुआ है, मतलब ये टाटा का नया प्लेटफॉर्म पे बनाया हुआ है। और इसकी जो सेफ्टी रेटिंग है वो है फाइव स्टार। ग्लोबल हेल्थ ने इसे फाइव स्टार दिया है, जो नेक्सॉन से भी ज़्यादा अच्छा है। ऑल्दो नेक्सॉन ने भी फाइव स्टार स्कोर किया था, मगर स्टार के मामले में दोनों एक ही है। मगर अगर आप डिटेल्स में जाके पॉइंट्स में देखें तो अल्ट्रॉस उससे भी ज़्यादा अच्छा स्कोर करता है। तो गाइस अभी मैं आपको शुक्रिया कहता हूँ आप मेरे वीडियो को पूरा देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और शेयर करना इस वीडियो को। और अगर आपको हमारे चैनल का ये कंटेंट्स अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमारे चैनल के सब्सक्राइब के सामने जो बेल आइकन है उसको भी दबा सकते हैं। लास्ट में यही बोलना चाहूँगा कि कोरोना वायरस आप सब जानते ही है कि ये जो वायरस है, ये निकला है तो इससे बचे रहने के लिए आप अपने हाथों को कुछ देर बाद बाद ही सैनिटाइज़ कीजिए, मास्क पहन के चलिए और बाहर जाने से बचे थोड़ा और अगर कोई ज़रूरी काम हो तो ही बाहर जाए और उसके बाद भी ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाके में मत जाइए क्योंकि वहाँ से कोरोना वायरस होने के थोड़े चांसेस है। तो thank you guys, bye bye.